नमस्काज, स्वागत है आपका JJN News में और आपके साथ मैं हूँ गणिश एक तरफ भीशन गर्मी, उपर से पानी की जद्दो जहत के चलते हल्दुवानी शहर के वाड 37 के निवासियों का पारा चड़ गए और जल संस्तान पहुँच कर उन्होंने अपनी भड़ास निकाली बता दे, शेत्री जनता का कहना है कि लाइन मैन से लेकर सभी अधिकारियों से पेजल लाइन दुरुस्त करवाने और पानी की समुचित व्यवस्था करवाने की अपील कर चुके हैं कई बार अधिकारियों को ग्यापन और मौखिक रूप से भी मामले से अबगत करा चुके हैं लेकिन आज तक कोई कारवाई नहीं हुई लोगों ने कहा कि उनके सबर का बांट तूटता जा रहा है और बेताहाशा पड़ रही गर्मी में विभाग की और से पानी की वैकल्पिक व्यवस्था भी नहीं की जा रही विभागी करमचारी लंबे समय से आश्वाशन तो दे रहे हैं पर हकीकत में अभी तक समस्या से निजात दिलाने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया है देखे मैं निवर्तमान पार्शदू, रोहित मेरा नाम है मैं यहाँ सुभा से आ रखा हूँ ना तो यहाँ पर अधिशासी अभियंता मौजूद है मोधी जी कहते हैं कि हर गषर नल, नल में जल पूरा शहर पानी से सुखा हुआ है किसी पे नल में अक भूंध पानी नहीं है मैं बताना चाहता हूँ कि नई वस्ती जो कुपाल मंदिर का ट्यूवल कल से खराब है और यह जो ट्यूवल है यह तीन मेहने में दूसरी बार खराब हो चुका है और मैंने इसे पूर में भी यह कहा था कि भाई सब आप जो मोटर है एक अच्छी लगा दीजे जिससे कि वो लॉंग टाइम चल सके लेकिन इनके यह वही पुरानी मोटर को रिपेर करवा देते हैं और उसी को दुवारा फिट कर देते हैं कम से कम नहीं तो 2000 की आवादी पानी से जूज रही है गांधी नगर नई वस्ति गोपाल मंदिर इंटरागर इंटर कॉलिज प्राइमरी स्कूल का जितना भी छेद्रे वो सारा पानी से जूज रहा है और लेकिन यहां कोई सुनने क уск een अर्ıs च क्योपन और कुछ कहने को राजी नहीं है और मेरा नाम रोही थे और मैं भी निवडवान पार्श्но LIKEनुरी धिकते हैं क्यूंकि टाइम टॉटा एम नहीं खोलता है जिनका नाम पंकेज टमटा है तो वो भी हम से लड़े करने आ जाता है पानी टाइम टू टाइम नीखोलेगा लाइट चले जाएगी लाइट के आने के बाद में नीखोलेगा रात के साथ-साथ बजे तक पानी खोल रहा है वहां के अंधेरे में हम जंगल में बैठ रहेंगे सारी लाइने टूटी पड़ी हैं वहां पे कोई सुनता ही नहीं है हमारे उत्रा खंड का हाल ऐसा है कि यहां बहुत अधिक अफसरसाई है यह आम जिनता की कोई सुनवाई नहीं करते हैं इसलिए सबस्तर छेत्रवासियों को जो पेजल का जो संकट है उससे जूजना है इसको लेकर हम लोग कई बार सिकायत भी कर चुके हैं लेकिन अफसरसाई के वज़े से हमारे चेत्रवासियों की समस्या का समधान आज तक नहीं हो पाया है आज इसको लेकर हमने अपनी मातां और बहनों के साथ यहां जल सस्तान का घिराव किया है मैं हिर्देश कुमार सब्सक्राइब करने के बाद कुछ दिन समधान मिलता है मैं यह देख रहा हूं कि हल्दवानी जैसे स्मार्ट सिटी में रहने के बाद हम लोग का यह हाल है तो पहाड में जो लोग दूर दरस्ते लाकों में रहते हैं उनके साथ क्या होता होगा हम तो फिर भी आके हैं का इवार हमने समस्या का सामना मतले सामने रखी उसके पर कोई सुनवाई नहीं होती है 2017 से मैं सीम पोर्टर से लेके इस्थानी अधिकारियों को लगाता टच में हूँ इवन यहां तक कि फोन करते हैं फोन नहीं उठाते हैं डिपार्टमेंट के नंबर हमको दे रखें उन इनका सारा लेका आज यहां आएं तो आज भी यहां पर कोई आला अधिकारी है नहीं मेरा नाम दीपक कुमार टमटा है वार्ड नंबर 37 नियर मनन नश्रमक यह रिपोर्ट आपके लिए तैयार कीती हमारे समवादाता दीपक अधिकारी ने फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही बांकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए जेजेन नियूज धन्यवाद